Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the asthma. तो जो अस्थमा की जो बीमारी है उसके बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे कि अस्थमा के जिसको हिंदी में कहा जाता है दमा या फिर दम की बीमारी। तो अस्थमा क्यों होता है, कैसे होता है, उसके होने के जो रीजंस है, प्लस उसके अंदर क्या साइन एंड सिम्टम्स वगैरह होते हैं, फिर किस तरह से इसका हम इलाज कर सकते हैं, कैसे हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं अस्थमा की, कि मेडिसिन्स के साथ साथ जो होम रेमेडीज़ वगैरह होती है उसके बारे में भी हम ये वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि अस्थमा पहले तो होता क्या है, प्लस उसके अंदर किस तरह से हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं पेशेंट की, कि मेडिसिन्स के साथ साथ जो होम रेमेडीज़ जो होती है, प्रिवेंशन के जो स्टेप्स होते हैं कि अस्थमा ना हो उस लिए हम क्या कर सकते हैं। तो ये सभी को हम डिटेल में जो है वो स्टडी करेंगे ये वीडियो लेक्चर के अंदर। So be updated with the pharma knowledge. For that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PharmaRocks. So this expert lecture by Mr. Amar Rawal sir, Mr. Amar M. Rawal, B.Pharm M.Pharm in Pharmaceutics, PhD pursuing, Assistant Professor and founder of PharmaRocks, pursuing the PhD from Gujarat Technical University, Ahmedabad, Gujarat. So आप सभी का बहुत ही धन्यवाद है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण PharmaRocks ने अपने वन लाख सब्सक्राइबर्स जो है वो कंप्लीट किए और जिसके कारण यूट्यूब ने PharmaRocks को यूट्यूब क्रिएटर अवार्ड से सम्मानित किया है। So thank you all of you for be in a one lakh family of a PharmaRocks. So updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, इसलिए सब्सक्राइब करिए चैनल को, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PharmaRocks. So PharmaRocks का अब हमने मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है, तो अगर आप एंड्रॉयड यूज़र है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास एप्पल का आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड करके उसको एक्सेस कर सकते हैं, जहाँ पे PharmaRocks का जो स्टडी मटेरियल, फिर आ, हमारा जो टेस्ट सीरीज़ है कि जो जीपैट, फार्मासिस्ट, ड्रग इंस्पेक्टर, नाइपर वगैरह एग्जाम के लिए, as well as valuable video lectures आपको PharmaRocks की ऐप ऊपर मिलेंगे। तो अभी डाउनलोड करिए PharmaRocks Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store.
तो आज का जो हमारा टॉपिक है मेन वो है अस्थमा, कि हिंदी में उसे हम कहते हैं दमा या फिर दम की बीमारी। कि जो दमा जो कहते हैं अस्थमा यूजुअली हम कहते हैं, तो ये क्रोनिक कंडीशन है कि जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक को अफेक्ट करती है। हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक कि जो हम अलग-अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स के बारे में स्टडी करते हैं, जिसमें से आज का जो हमारा ये डिसीज़ है अस्थमा, वो है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक की जो हमारा श्वसन तंत्र है कि जिससे हम ब्रीथिंग वगैरह करते हैं, सांस लेते हैं और हमारे बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम तक जो ऑक्सीजन जो पहुंचाने का जो काम होता है वो हमारे लंग्स के थ्रू अलग-अलग पार्ट्स के अंदर जाता है ऑक्सीजन, कि जो ऑक्सीजन आगे जाके ब्लड के अंदर मिक्सअप होता है और फिर अलग-अलग ऑर्गन्स की ओर पहुंचता है। तो ऑक्सीजन का जो एक्सचेंज होता है O two and C O two का, कि हम ऑक्सीजन जो है वो ब्रीथिंग में लेते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड को हमारी बॉडी में से बाहर निकालते हैं। तो ये सभी के लिए हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है वो इन्वॉल्व होती है और ये डिसीज़ में सबसे ज़्यादा अफेक्ट होता है हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक, और उसमें भी जो हमारा एयरवे होता है, एयरवे कि जो हमारी लंग्स के अंदर उसकी जो अलग-अलग पाइप्स जो हम कहते हैं, यूजुअली जो ट्रैकिया है उसको हम कहते हैं विंड पाइप, विंड पाइप। और विंड पाइप के आगे बहुत सारी ब्रांचेस बनती है जिसको हम कहते हैं ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स वगैरह होते हैं, और सबसे लास्ट में फिर एल्वियोली होती है कि जो स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल यूनिट होता है हमारे लंग्स का। तो जो भी ये ब्रोंकाई होती है, हमारी विंड पाइप होती है, एज वेल एज जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं कि जो हमारे लंग्स तक पहुंचाने का काम करती है एयर को, जिसके कारण उसको हम कहते हैं एयरवे, कि वो एक रास्ता है, वे है कि जहाँ से एयर जो है वो हमारे लंग्स और लंग्स के जो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कि जो हम कहते हैं एल्वियोली, वहाँ तक पहुँचता है। तो जो एयर पहुँचाने के लिए जो पूरा एयरवे है वो हो जाता है नैरो, कि समझो कि नॉर्मल कंडीशन में ऐसा एयरवे था कि जो ये था नॉर्मल, और जब ये नैरो हो जाएगा तो ऐसा होगा कि इस तरह से होने के बाद ये उसका डायमीटर था पहले का, और अब ये उसका डायमीटर देखे तो इतना रह चुका है, बिकॉज ये जो पूरा पोर्शन है वो डैमेज हुआ है, जिसके कारण ये एयरवे का जो डायमीटर है वो डिक्रीज हो गया है। प्लस यहाँ पे जो हम देखें तो होगा इन्फ्लेमेशन हो देखने को मिलेगा आपको, कि जो हम कहते हैं स्वेलिंग, एंड साथ में एक्स्ट्रा mucus, एक्स्ट्रा mucus यहाँ पे फॉर्म होता है। तो ये है मेन कंडीशन की जो अस्थमा के अंदर होती है, कि स्पेशली जो एयरवे जो होता है, कि जब हेल्दी पर्सन का ये एयरवे नॉर्मल होता है तो हम इजीली ब्रीथिंग कर सकते हैं, सांस लेने में कोई हमें प्रॉब्लम नहीं होती। और जब अस्थमा की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसमें पर्सन का एयरवे ऐसा नैरो हो जाता है, और नैरो एयरवे होने के जो रीज़न होते हैं मेनली इन्फ्लेमेशन हो जाता है वहाँ पे, जिसके कारण अंदर का जो स्पेस है वो काफ़ी कम हो जाती है, जिसको हम कहते हैं नैरोइंग ऑफ एयरवे। प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा mucus प्रोड्यूस होता है, और उसके कारण जो हम बात करते हैं कि इजीली जो एयर है वो पास नहीं हो सकती, डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग के अंदर, और कफिंग वगैरह भी होता है। तो ये कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है ये डिसीज़ के अंदर। So this can make breathing difficult and trigger coughing, plus whistling sound when you breathe out and shortness of breath. तो ये एक डायग्नोस्टिक फीचर है कि जब किसी पर्सन का हमें डायग्नोसिस करना है अस्थमा, कि जब आपके पास कोई पेशेंट आया है उसका आप समझो कि डायग्नोसिस कर रहे हैं, तो ये वाला साउंड कि जैसे विसल बजती है ऐसा साउंड उसके ब्रीथिंग में आपको सुनाई देता है। विसलिंग साउंड कि जो हम कहते हैं विजिंग, कि जैसे विसल जैसा बज रहा हो ऐसा इवन समझो कि आप उसके ब्रीथिंग पे देखो, स्टेथोस्कोप लगा के भी जब डायग्नोसिस किया जाता है उस वक्त भी पता चल जाता है कि विसलिंग साउंड जो है वो सुनाई देता है कि जो एक्सेसिव कॉफिंग होता है उसके कारण, और जो पर्सन होता है उसको सांस लेने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है, ब्रीथिंग के अंदर डिफ़िकल्टी, और उसका ये रीज़न है मेन एयरवे का नैरो हो जाना।
कि जब किसी पर्सन का जो एयरवे काफ़ी नैरो हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है और वहाँ पे mucus भी होता है कि जो हम कहते हैं एक्स्ट्रा mucus, कि जो नॉर्मल जब होता है वो सही है, बट जब एक्सेसिव हो जाता है तो काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट्स होते हैं और उसी में से ये एक प्रॉब्लम है अस्थमा का। और ये एक्स्ट्रा mucus डेवलप हुआ है विथ एयरवेज की जो काफ़ी नैरो हो चुका है। इवन यहाँ पे भी ये डायग्राम में देख रहे हैं कि ये जो डायग्राम के अंदर हम देख रहे हैं कि जो एयरवे है ये वाला इस तरह का हो चुका हम देख सकते हैं कि जो काफ़ी नैरो हो चुका है, जबकि एक्चुअल में ऐसा एयरवे समझो कि हम इमेजिन करें उसके कंपेयर में ये एयरवे सिर्फ इतना अंदर का जो भाग है उतना ही रहा है, बाकी सब जो है वो वहाँ पे हो चुका है इन्फ्लेमेशन। तो ये जो इन्फ्लेमेशन के कारण आसपास का ये जो पूरा एरिया कि नॉर्मली इतना होता है कि ये जो येलो में कर रहा हूँ उतना समझो कि ओरिजिनल होता है, तो उसके कंपेयर में आप देख सकते हैं कितना काफ़ी वहाँ पे नैरोविंग हो गया है अस्थमा के अंदर। तो bronchial asthma is a medical condition which cause the airway path of lungs to swell and narrow. कि जो एयरवे का जो पूरा पाथवे है कि जो हमारे लंग्स के स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल यूनिट कि जो है ब्रोंकियोल्स एज वेल एज जो एल्वियोली जो हम कहते हैं वहाँ तक एयर पहुँचती है, वो जो साथ में लेकर जाती है ऑक्सीजन को, और वहाँ पे ऑक्सीजन एंड CO2 दोनों का एक्सचेंज होता है। तो एयरवे का जो मेन पाथवे है उसका काफ़ी नैरो हो जाना, स्वेलिंग होना, वो मेन है ब्रोंकियल अस्थमा के अंदर। और एक्सेसिव mucus की जो हमने प्रीवियस स्लाइड में बात की वैसे, and due to this swelling the air path produce excess mucus, जिसके कारण hard to breathe, making it hard to breathe which result in coughing, जिसके कारण कफिंग होता है, ब्रीथिंग काफ़ी शॉर्ट हो जाते हैं आपके, एंड विजिंग की जो अभी बात की हमने, विसल जैसा साउंड हमको सुनाई देता है जब कोई पर्सन ब्रीथिंग करता है। And this disease is a chronic and interface with daily working. और जब किसी को अस्थमा है तो उसका जो डेली वर्किंग है, जो रूटीन काम है, वो काफ़ी होता है अफेक्ट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डायग्राम के अंदर कि हमें एक साइड देखा गया है नॉर्मल एयरवे, कि ये वाला नॉर्मल है और ये ब्रोंकियल अस्थमा के अंदर।
तो ये देखिए यहाँ पे अलग अलग लाइनिंग्स दी है कि जो येलो कलर की लाइनिंग है ये mucus लाइनिंग है, फिर जो पिंक है वो स्मूथ मसल है, फिर वहाँ पे ब्लड वेसल्स भी है, देख सकते हैं यहाँ पे। और प्रॉपर जब एयर उसमें से पास होती है तो ये नॉर्मल है कि जहाँ पे किसी भी टाइप का स्वेलोइंग वगैरह नहीं है। और यही एयरवे को आप देखिए ब्रोंकियल अस्थमा के अंदर, तो ये वाला पार्ट कि ये इतना जो सर्कल था उतना ही बचा है, जबकि यहाँ पे ये सर्कल में ड्रॉ कर रहा हूँ उतना पाथवे है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं ब्रोंकियल अस्थमा में इतना और नॉर्मल कंडीशन में एयरवे होता है ये साइज़ का। तो साइज़ आप देखें तो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है हमारे एयरवे की, जिसके कारण पेशेंट को काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग करने में। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं ये डायग्राम में कि नॉर्मल एयरवे, कि ये नॉर्मल डायग्राम और no muscle tightening, muscles tight नहीं है, नॉर्मल है, जबकि अस्थमा के अंदर जो ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स होते हैं उसके जो मसल्स है वो काफ़ी टाइट हो जाते हैं, एयरवे लाइनिंग जो है वो काफ़ी स्वॉलन होती है, इन्फ्लामेशन होता है कि जो आप यहाँ पे रेडनेस देख सकते हैं, एंड mucus की जो एक्सेसिव अमाउंट में वहाँ पे प्रोड्यूस होता है। तो ये वाला देखिए, ये जो नॉर्मल साइड है वहाँ पे mucus, तो नो mucus हम कह सकते हैं, या फिर वेरी लेस अमाउंट के अंदर जो आपके यहाँ पे एक्सेसिव mucus प्रेजेंट है। जो मसल्स है हम कहें तो रिलैक्स है काफ़ी, जबकि यहाँ पे वो मसल्स हो जाते हैं टाइट, यहाँ पे वो मसल्स है काफ़ी टाइट की जो टाइटनिंग हम देख सकते हैं मसल्स का, और नो स्वेलिंग, जबकि यहाँ पे स्वेलिंग आपको देखने को मिलती है। तो ये कम्प्लीटली डिफरेंस आप देख सकते हैं ब्रोंकियल अस्थमा एंड नॉर्मल के अंदर। तो जब नॉर्मल ह्यूमन होता है उसके अंदर जो हम ब्रोंकियल ट्यूब कहते हैं, तो ये एयरवे में से प्रॉपर एयर आती है कि जो हमारा ट्रैकिया है, और वहाँ से फिर ये ब्रोंकाई और उसके अलग अलग ब्रोंकियोल्स वगैरह जो आगे की जो उसकी ब्रांचेस बनती है, तो वहाँ पे इजीली एयरवे जो है वो पास होती है। बट जब यहाँ पे समझो कि ब्रोंकियल अस्थमा में ये ब्लॉकेज है, तो उसके कारण आगे के जो ये सब जो कि ये पार्ट है वहाँ तक एयर जो है वो पहुँचेगी नहीं, जबकि ये साइड जो है ये यहाँ तक प्रॉपर जो है वो एयर पहुँच पाएगा, because वहाँ पे कोई ये इमेजिन की है हमने नॉर्मल कंडीशन और ये वाला इमेजिन किया है अस्थमा।
तो ये है ब्रोंकियल अस्थमा। अब जानते हैं उसके कोजेस की जो रीजंस जानना ज़रूरी है कि पर्सन को अस्थमा पहले तो होता क्यों है, अस्थमा होता क्या है और ये होने के रीज़न कारण क्या है कि what are the reasons behind the bronchial asthma, कि किसी भी पर्सन को अस्थमा क्यों होता है। तो सबसे पहले पोलन, कि जो पोलन्स होते हैं उसके बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है कि अलग-अलग ऐसे कोई फ्लावर्स कि उसकी जो पोलन हम कहते हैं वो समझो कि स्मेल करते हैं तो उससे अस्थमा हो सकता है आपको, और वो मेनली एलर्जी के कारण कि आपको वो पोलन की एलर्जी है। उसके बाद स्मोकिंग, एक्सेसिव आप स्मोकिंग करते हैं तो उसके कारण आपको अस्थमा हो सकता है। फिर एक्सेसिव अमाउंट में कोई एक्सरसाइज करता है और साथ में रिस्क है उसका, पोलन का भी उसकी एलर्जी है, स्मोकिंग है, और ऐसी कंडीशन में पर्सन समझो कि एक्सेसिव एक्सरसाइज करता है विथ ऐसे रीजन की जहाँ पे काफ़ी सारा पॉल्यूशन भी है, तो वो पर्सन को आगे जाके अस्थमा हो सकता है। फिर मोल्ड, मोल्ड की एलर्जी या फिर कुछ ऐसी मोल्ड होती है कि जो रिस्पॉन्सिबल होती है आपको अस्थमा होने के लिए, तो उसके कारण आपको अस्थमा होता है। एज वेल एज किसी वायरल इन्फेक्शन के कारण भी आप जो है वो अस्थमा के शिकार हो सकते हैं। मतलब कि नॉर्मल पहले तो आपको स्नीजिंग था, कफिंग था, रेस्पिरेटरी ट्रैक का नॉर्मल इन्फेक्शन था, बट समझो कि उसको आप क्योर नहीं करते तो आगे जाके अस्थमा हो सकता है, न्यूमोनिया हो सकता है, तो वो सब बन जाते हैं उसके रिस्क और उसी वो ही बनते हैं उसके कोजेस कि जो हम कहते हैं रीजंस। उसके अलावा ऐसे कुछ फूड कि उसके कारण भी आपको हो सकता है अस्थमा की, कुछ ऐसे फूड की जिसकी आपको एलर्जी है कि लाइक सी फूड, उससे आपको अस्थमा हो सकता है कि उसके रिलेटेड कोई एलर्जी है आपको, उसके अंदर ऐसे कोई टॉक्सिन्स वगैरह है तो उससे भी आपको अफेक्ट हो सकता है। मेडिसिन्स के साइड इफ़ेक्ट के तौर पे कई बार होता है। और मेनली रीज़न है ये डस्ट माइट, कि जो डस्ट होती है उसके अंदर जो माइट होते हैं कि जिसको हम डस्ट माइट कहते हैं, वो जब आपके ब्रीथिंग में जाते हैं तो वो आगे जाके आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन करते हैं और आगे जाके आपकी जो ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स वगैरह डैमेज होते हैं, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होता है, उनका जो इनर लाइनिंग है वो धीरे धीरे डैमेज होता है और जिसके कारण आपको जो है वो अस्थमा होता है। बिकॉज मेन रीज़न तो है आपका एयरवे का नैरो हो जाना, और एयरवे नैरो होने का मेन रीज़न होते हैं अलग-अलग मेडिकेशंस, डस्ट माइट, और स्मोकिंग, पोलन वगैरह की एलर्जी के कारण, इनके कारण आपको हो सकता है। फिर स्ट्रेस एक अफेक्ट करता है कि आप स्ट्रेस में होते हैं। फिर पेट्स के पेट्स के कारण भी आपको इन्फेक्शन लग सकता है। और कोल्ड एयर, कोल्ड एयर के समझे कि आपको काफ़ी कोल्ड एयर के कारण प्रॉब्लम होती है कि समझे कि विंटर के सीज़न में तो ऑलरेडी कोल्ड एयर होती है, पर समझे कि यार एयर कंडीशनिंग वगैरह में आ, रहते हैं, एसी वगैरह ज़्यादा चलाते हैं, या फिर जब ट्रैवलिंग करते तब आप एसी कार, एसी बस वगैरह के अंदर ट्रैवलिंग करते हैं, उस वक्त भी आपको ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है कि जिसके कारण आपका लंग्स जो डैमेज हो सकते हैं, कि स्मोकिंग की जो स्मोकिंग आपके लंग्स को डैमेज करता है, पोलन्स की, की जो कुछ एलर्जी होती है वो आगे जाके इन्फेक्शन करती है आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में। तो ये सभी कोजेज मिलाकर क्या करते हैं कि आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक वहाँ पे करते हैं इन्फेक्शन, और ये इन्फेक्शन समझो कि ट्रीट नहीं होता तो आगे जाके वहाँ पे जो इनर लाइनिंग होती है वो डैमेज होती है, उसका होता है इन्फ्लेमेशन होता है, और इन्फ्लेमेशन के कारण वो हो जाती है नैरो, और उसके कारण पर्सन को ब्रीथिंग के अंदर डिफ़िकल्टी होती है और उसको हम कहते हैं अस्थमा। तो ये हो गए उसके कोजेस को, ये सभी कोजेस के पॉल्यूशन, कि आप ऐसे एरिया में रहते हैं कि ज़्यादा पॉल्यूशन है तो आगे जाके आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, बिकॉज ये पॉल्यूशन के अंदर काफ़ी ऐसे रिस्क फैक्टर्स होंगे कि जिसके कारण आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन हो सकता है, आपके लंग्स डैमेज हो सकते हैं और आगे जाके अस्थमा हो सकता है। सिम्टम्स देखें तो वीजिंग की जो हमने बात की कि जो विसल जैसा साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है कि जब आप कॉफिंग करते हैं स्पेशली उस वक्त, फिर कॉफ एक्सेसिव होता है, खांसी आती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, टैकीकार्डिया हो सकता है पेशेंट को, डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग, सांस लेने में काफ़ी मुश्किल है बिकॉज ऑब्वियसली काफ़ी नैरोइंग हो चुका है आपका airway, pale and wet skin रहती है आपकी, आपकी जो स्किन है वो काफ़ी पेल स्किन दिखती है, प्लस वेट रहती है, डिस्पेनिया एंड चेस्ट टाइटनेस।
तो ये है मेन सिम्टम्स ऑफ अस्थमा के वीजिंग, कॉफिंग होता है, shortness of breath, tachycardia, difficulty in breathing, pale skin, dyspnoea, chest tightness और डिस्पनिया मतलब कि एक्सेसिव डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग, कि आपको कम्प्लीटली ब्रीथिंग करने में काफ़ी मुश्किलें हो रही है, जिसको हम कहते हैं डिस्पनिया। तो ये है उसके सिम्टम्स। रिस्क फैक्टर जाने के समझो कि आप स्मोकिंग करते हैं तो उसके कारण आगे जाके आप अस्थमा के बीमारी आपको हो सकती है। उसके बाद जंक फूड एक्सेसिव आप लेते हैं, अनहेल्दी डाइट है आपकी, इन्फेक्शन के कारण, पॉल्यूशंस के कारण हो सकता है, as well as genetic factor भी इसमें अफेक्ट करते हैं, cold weather, pet and dust के जिसके अंदर होते हैं डस्ट माइट। तो ये है रिस्क फैक्टर के समझो कि ये सब रिस्क के कांटेक्ट में आप आते हैं तो आगे जाके आपको अस्थमा हो सकता है। अब हमें बात करनी है होम रेमेडीज़ की। सो मेडिसिन से पहले हम जानेंगे होम रेमेडीज़ के घर पे ही आप इसकी ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं या फिर आप ऐसी कैसे डाइट रखते हैं कि जिससे आप अस्थमा से बच सकते हैं। तो make change to your diet कि जिसके अंदर एकदम हेल्दी डाइट वो सबसे पहले कि using the Papworth method and practising Buteyko breathing. कि एक ब्रीथिंग की ऐसी एक स्टाइल है, आप देख कि स्पेशली जिसके अंदर जो ब्रीथिंग इस तरह से सिखाया जाता है कि आपका जो एयरवेज है उसमें से प्रॉपर जो एयर है वो पास हो। प्लेस पैपवर्थ मेथड यूज़ की जाती है। उसके अलावा यूजिंग द हनी, कि जो आप हनी खाते हैं रेगुलरली तो उससे आपको अस्थमा नहीं होता। फिर गार्लिक, आपके जो फूड के अंदर गार्लिक है तो उससे भी आपको अस्थमा नहीं होता। फिर include the ginger in your diet, कि आपके डाइट के अंदर समझो कि जिंजर होगा तो ये आपके जो रिस्क है वो कम कर देगा अस्थमा होने के, एज वेल एज अस्थमा का थोड़ा भी कुछ इन्फेक्शंस होगा, रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड कुछ इन्फेक्शन होने का स्टार्ट होता होगा तो भी वो क्योर हो जाएगा। उसके अलावा जो हम कहते हैं कि योगा एंड प्रैक्टिसिंग माइंडफुलनेस, कि जो मेडिटेशन आप करते हैं, योगा करते हैं, उससे भी आप हेल्दी रहते हैं। टर्मेरिक का जो सेवन हम कहने करते हैं कि जो टर्मेरिक है, हल्दी जो हम कहते हैं कि हमारे खाने में भी हल्दी होती है, एज वेल एज जो हम रूटीन जो हमारा डाइट है उसके अंदर भी हम हल्दी का यूज़ करें, हल्दी वाला आप दूध लेते हैं, प्लस डायरेक्टली जो जो हम काढ़े वगैरह बनाते हैं वो यूज़ करें, उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होता है।
फिर कैफीन का जो इंटेक कि जो हम टी वगैरह की बात करते हैं कि जिसके अंदर कैफीन होता है, कॉफ़ी के अंदर भी होता है, तो उससे भी आपका अस्थमा काफ़ी कम होता है। And take a steam bath, कि स्टीम बाथ लेने से भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो गार्लिक, हनी, ये सब उसके होम रेमेडी से, एज वेल एज ओनियन है, यूकेलिप्टस ऑयल है, लेमन जूस है, फिग्स है, कैरोन सीड है एंड मस्टर्ड ऑयल। तो समझो कि आपके रूटीन डाइट के अंदर ये सब कि जो घर पे यूजुअली होता है कि जो होम रेमेडीज़ हम कहते हैं कि यूजुअली हमारे घर पे हनी भी होता है, ginger, turmeric, onion, lemon, garlic, coffee, mustard oil, कि जो हमारे जो इंडियन कल्चर है उसके जो हम कहते हैं कि जो हमारे मसाले कहते हैं, खाना बनाने की जो हैबिट्स है, उसके ये अंदर ये सब चीज़ें खासकर इंक्लूड होती है। तो जब आप इस टाइप का प्रॉपर हेल्दी डाइट लेते हैं, बैलेंस डाइट, तो जिससे अस्थमा का रिस्क कम हो जाता है और ये है उसकी होम रेमेडी। अब बात करते हैं कि मेडिसिन्स की, कि किस तरह से मेडिसिन्स को यूज़ करके हम अस्थमा को ट्रीट कर सकते हैं। तो Bronchodilators की जो आ, हमारी जो ब्रोंकाइज होती है उसको डायलेट करते हैं, क्योंकि अस्थमा के अंदर उनका हो जाता है कॉन्ट्रैक्शन। इस तरह से कि ये जो नॉर्मल ब्रोंकाई है ये वाला और अस्थमा के अंदर, तो Bronchodilators क्लास की जो मेडिकेशंस जो है उसको डायलेट करती है और धीरे धीरे उसका इन्फ्लेमेशन वगैरह कम करती है। फिर Leukotriene antagonists, ये क्लास है पॉपुलर। फिर मास्ट सेल स्टेबिलाइजर्स, Corticosteroids है, एंटी आईजी एंटीबॉडी ड्रग्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं। तो ये सभी के बारे में हम डिटेल में अब स्टडी करते हैं मेडिसिन्स कि सबसे पहले drugs use to treat asthma, bronchodilators जिसके अंदर ये फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशंस के अकॉर्डिंग टू ही है, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे ये ड्रग क्लासिफिकेशन भी। तो Bronchodilators की ऐसे दवाइयाँ, ऐसे मेडिकेशंस की जो ब्रोंकाई को डायलेट करते हैं, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा फेमस है Salbutamol की, जिसका ये अस्थमेटिक पंप आता है। फिर टर्ब्यूटालिन है उसके अंदर, बैम्ब्यूटेरोल है, साल्मेटेरोल, फार्मोटेरोल, एफेड्राइन। तो Salbutamol काफ़ी पॉपुलर है अस्थमा के अंदर, एंटी अस्थमेटिक कहा जाता है उसको, कि जो अस्थमा का ये जो इनहेलर होता है, अस्थमेटिक जो हम पंप कहते हैं, उसके अंदर ये मेन मेडिसिन रहती है Salbutamol. उसके अलावा टर्ब्यूटालिन की कफ सिरप्स वगैरह भी आती है, बेमब्यूटेरॉल है, साल्मेटेरॉल, एफेड्रिन वगैरह के टैबलेट के भी कॉम्बिनेशंस होते हैं, एज वेल एज इनहेलर के फॉर्म में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है Salbutamol, as well as terbutaline के जो सिरप है, टैबलेट वगैरह भी मार्केट में अवेलेबल होती है। सो, Bronchodilators के अंदर β2 AGONISTS क्लास की ड्रग की जो लॉन्ग एक्टिंग है साल्मेटेरॉल, फार्मोटेरॉल, आरफॉर्मोटेरॉल, कार्मोटेरॉल, ओलोडेटेरॉल एंड इंडाक्टेरॉल। तो ये है लॉन्ग एक्टिंग की जो एमसीक्यू के अंदर very very most IMP. MCQ के अंदर यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। शॉर्ट एक्टिंग में हम देखें तो Salbutamol है, terbutaline, levalbuterol, pirbuterol, isoetharine, bit, bitolterol, fenoterol and procaterol. तो ये क्लासिफिकेशन आपको याद रखना है कि ड्रग्स की जो यूज़ होती है ट्रीट करने के लिए अस्थमा को, Bronchodilators जिसको कहा जाता है, β2 AGONISTS क्लास की ये ड्रग है और उसके दो मेन क्लास पड़ते हैं, long acting and short acting. आप दोनों को, को अच्छे से याद रखने हैं। Bronchodilators में अब Methylxanthines डेरिवेटिव की जो है Theophylline, कि Theophylline की जो ब्रोंकोडायलेटर आप यहाँ पे देख सकते हैं लेबल के ऊपर 20 टैबलेट्स, Theophylline एसआर लिखा है, मतलब कि सस्टेन रिलीज हो गई। एमिनोफाइलिन भी है, उसका इंजेक्शन अवेलेबल है मार्केट के अंदर। इमरजेंसी के अंदर उसका इंजेक्शन भी पेशेंट को लगाया जाता है। कॉलिन थियोफाइलिनेट है, हाइड्रोक्सी इथाइल Theophylline है, doxofylline and theophylline ethanolate of piperazine. तो ये Methylxanthines डेरिवेटिव कहा जाता है। Very very most IMP point for the examination purpose कि जो students multiple choice questions related तैयारी करते हैं उनके लिए ये पॉइंट काफ़ी इम्पोर्टेंट है। Bronchodilators में ही एक क्लास है Anticholinergics की जो है Ipratropium bromide कि उसका भी इनहेलर अवेलेबल है, 9 माइक्रोग्राम उसकी जो स्ट्रेंथ है Ipratropium bromide, और 120 मीटर डोज उसके अंदर लिखा हुआ है।
आईपी रेयर यहाँ पे हम देख सकते हैं Ipratropium bromide का इनहेलर। उसके बाद tiotropium bromide, it is use by inhaler और नेबुलाइजर, कि नेबुलाइजर जो होता है उससे या फिर इनहेलर दोनों से ये मेडिकेशंस को पेशेंट को डिलीवर की जाती है। And they are use to treat treat asthma का जो क्रॉनिक अटैक जब होता है उस वक्त समझो कि आगे की जो मेडिकेशन समझो कि वर्क नहीं कर रही तो उस वक्त आप उसको इप्राट्रोपियम या फिर ट्रायोट्रोपियम जो ब्रोमाइड है उससे पेशेंट की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। फिर जो ल्यूकोट्राइन जो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट है जिसके अंदर Montelukast काफ़ी फेमस है, उसके बाद ज़ार्फिल्यूकास्ट, दोनों हम देख सकते हैं, Montelukast film coated tablet and zafirlukast, pranlukast, ये तीनों काफ़ी पॉपुलर है कि जो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट ड्रग कही जाती है वो भी यूज़ होती है टू ट्रीट अस्थमा। उसके बाद 5-lipoxygenase inhibitor like Zileuton है, hypericum perforatum etcetera are also prescribe to treat the asthma. और ये सब आर एक्स ओनली मेडिकेशन है। Zileuton extended release tablet 600 milligram और ज़ार्फिल्यूकास्ट, Montelukast वगैरह के टैबलेट्स की जो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट क्लास की है। फिर हम देखें मास्ट सेल स्टेबिलाइजर्स की prevent the degranulation of mast cell by trigger the stimuli. These are indicated only for prophylaxis of bronchial asthma. Prophylaxis of bronchial asthma के अंदर मास्ट सेल स्टेबिलाइजर क्लास की ड्रग्स यूज होती है and these are given by inhalation route. Specially inhalation route से ही उनको दिया जाता है, जिसके एग्जाम्पल है sodium cromoglycate glycate, sodium cromoglycate, उसका इनहेलर हम देख सकते हैं फॉर इनहेलेशन यूज ओनली। 112 इनहेलेशन लिखा है, सनोफी का ये प्रोडक्ट है। और C F C free inhaler 5 M G pressurise inhalation suspension है। फिर कीटोटिफेन का भी प्रोडक्ट अवेलेबल है, Methylxanthines एंड नेडोक्रोमिल। तो उसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है Sodium cromoglycate की जो मास्ट सेल स्टेबिलाइजर ड्रग है कि जो प्रिवेंट करते हैं degranulation of mast cell by trigger the stimuli.
उसके बाद जो आईजीई की ड्रग इनहिबिटिंग आईजीई एक्शन कि जिसके अंदर मोनोक्लोनल एंटीबॉडी क्लास की ड्रग Omalizumab काफ़ी पॉपुलर है अस्थमा के ट्रीटमेंट के लिए, और ये बहुत बार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर पूछा गया है एमसीक्यू के अंदर। Very very most IMP Omalizumab for subcutaneous use यहाँ पे लिखा हुआ है। For subcutaneous use keep refrigerator do not freeze, Novartis का ये प्रोडक्ट है और सिंगल यूज वायल रहता है ये, 150 एम जी उसकी स्ट्रेंथ है। It is indicated to prevent the attack of bronchial asthma in patient not responding to combination of long acting beta 2 agonist and a high dose of inhalation steroid. कि जो इनहेलेशन वाली मेडिकेशन है या फिर जो बीटा एगोनिस्ट की समझो कि आपने टैबलेट भी ट्राई कर ली, इनहेलर्स भी ट्राई कर ले, फिर भी पेशेंट को अस्थमा ठीक नहीं हो रहा है, तो उस वक्त आपके पास ये ऑप्शन होता है Omalizumab का कि जिससे आप पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं। And it is administered by subcutaneous route. कि जो अभी हमने आपके लिए एक लेक्चर बनाया था इंजेक्शन के जो प्रकार, तो वो आप देख सकते हैं कि जो सबक्यूटेनियस इंजेक्शन जो दिया जाता है उससे ये इंजेक्शन दिया जाता है पेशेंट को और वो यूज़ होता है तो ट्रीट अस्थमा। Corticosteroids हम देखें तो सिस्टेमिक हाइड्रोकॉर्टिसोन है, प्रेडनिसोलोन वगैरह की ये जो स्टेरॉइड है, प्रेडनिसोलोन है, हाइड्रोकॉर्टिसोन है, हाइड्रोकॉर्टिसोन की जो टैबलेट, प्रेडनिसोलोन डिस्पर्सिबल टैबलेट है, कि ये सभी स्टेरॉइड्स हैं कि जो स्टेरॉइड क्लास की जो हम ड्रग कहते हैं, ये सभी प्रिस्क्रिप्शन ओनली ड्रग रहेगी। आर एक्स ओनली सभी के अंदर आप देख सकोगे आर एक्स लिखा हुआ, तो आर एक्स ओनली रहती है, प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आपको यूज़ करनी होती है। Corticosteroids की जो इनहेलेशन के अंदर यूज़ होते हैं like, uh, beclomethasone, dipropionate, budesonide, uh, fluticasone propionate and, uh, flunisolide and ciclesonide. तो बेक्लोमिथासोन का आप यहाँ पे इनहेलर देख सकते हैं, salmeterol and fluticasone propionate Accuhaler, तो जीएसके की वो प्रोडक्ट है। तो ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड की जो इनहेलेशन है तो ये भी ट्राई किया जाता है पेशेंट के लिए कि समझो कि, अ, आगे की जो कोई मेडिकेशंस इफेक्टिव नहीं रहती तो हम इससे भी पेशेंट की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ड्रग ऑफ चॉइस हम देखें तो एक्यूट अटैक के अंदर Salbutamol है, एक्यूट अटैक इन प्रेगनेंसी के अंदर भी Salbutamol, acute attack during the labour ipratropium, acute attack in patient on beta blocker therapy ipratropium and prophylaxis के अंदर आप Corticosteroids को प्रीफर करते हैं। तो ये हो गई ड्रग ऑफ चॉइसेस कि सबसे पहले आप ये सब जो है वो ट्राई करते हैं और समझो कि इससे क्योर नहीं होता तो फिर आपके लिए जो अलग-अलग ऑप्शंस की जो हमने प्रीवियस सभी स्लाइड्स के अंदर देखा वो पेशेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये वीडियो लेक्चर में हमने डिटेल में कवर कर लिया अस्थमा। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगता है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो एक्सरसाइज इंक्लूड द अस्थमा कि जिसके अंदर एक्यूट अटैक में Salbutamol, प्रोफाइलैक्सिस में कॉर्टिकोस्टेरॉइड, एस्पिरिन इंड्यूस अस्थमा में Salbutamol एंड प्रोफाइलैक्सिस में आप कॉर्टिकोस्टेरॉइड यूज़ करते। तो ये है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के हम कहते हैं पिन पॉइंट कि अगर आप ये पिन पॉइंट याद रखते हैं तो एग्जाम के अंदर कोई डिफ़िकल्टी फेस नहीं करते। तो ये है most important drug of choices और डिटेल में A to Z information of bronchial asthma. तो ज्वाइन करिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला नंबर है nine four two six one eight zero eight three six, PHARMAROCKS के व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर। चैनल को सब्सक्राइब करिए, यूज़ करिए bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. Also use the PHARMAROCKS, access करिए study material, test series and video lecture.